नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Fast Study Planner में। दोस्तों, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने RO और ARO यानी असिस्टेंट रिव्यू ऑफिसर और रिव्यू ऑफिसर जो उत्तर प्रदेश के सचिवालय में होते हैं, समीक्षा अधिकारी और सहायक समीक्षा अधिकारी, इसका नोटिफिकेशन आज जारी कर दिया है। इसमें टोटल जो पदों की संख्या है यानी टोटल पोस्ट, फिलहाल ये 411 पदों पर नोटिफिकेशन जारी हुआ है। और इसकी जो लास्ट डेट है यानी शुरू आपके 9/10/2023, इससे फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे आपके भरने, यानी ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं आप। स्टार्ट डेट है और लास्ट डेट है 9/11/2023। देखिए, ये जो समीक्षा अधिकारी या सहायक समीक्षा अधिकारी है उत्तर प्रदेश सचिवालय में, ये अगर हम देखें तो CGL से तो बड़ी पोस्ट है और PCS से अगर हम शुरू की 6-7 सर्विस को छोड़ दें तो उनसे अच्छा पद है ये समीक्षा अधिकारी का। सहायक समीक्षा अधिकारी में आपको टाइपिंग चाहिए और समीक्षा अधिकारी में टाइपिंग नहीं चाहिए। इसकी जो क्वालिफिकेशन है, देखिए क्वालिफिकेशन, तो इसमें आपने सिंपल ग्रेजुएट किया हो यानी BA BSc BCom, उससे कोई मतलब नहीं है, ना ही परसेंटेज से, सिंपल यानी एनी ग्रेजुएट। तो कोई भी ग्रेजुएट जिसने ग्रेजुएशन में किसी भी सब्जेक्ट से किया हो या किसी भी स्ट्रीम से किया हो, कोई भी इसका ऑनलाइन फॉर्म भर सकता है। अब देखिए इसका एग्जाम पैटर्न देख लेते हैं कि इसमें सिलेबस और एग्जाम पैटर्न की क्या आता है। तो इसमें प्री और मेंस दो होते हैं। प्री में क्या है आपका, प्री में आपके दो पेपर होंगे। जो फर्स्ट पेपर होगा वो होगा GS का और इसमें 140 GS के क्वेश्चन आएंगे। इसका सिलेबस आप समझ लीजिए जैसे PCS का प्री होता है जिसमें history, geography, polity, economics, science और एनवायरनमेंट और करंट अफेयर्स, ये सब हैं इसमें। और सेकंड पेपर जो है ये होगा आपका हिंदी का और इसमें 60 क्वेश्चन होंगे हिंदी के।
यानी कुल ये 140 और 60 200 नंबर का आपका प्री है और 200 ही क्वेश्चन है इसमें। तो ये जो 60 नंबर है हिंदी के, ये इसमें होता है जैसे कि तत्सम तद्भव है, मुहावरे हैं, विलोम शब्द है, इस तरह के 10-10 आते हैं। 10 विलोम शब्द, 10 मुहावरे और 10 तत्सम तद्भव, 10 वर्तनी शुद्धि, इस तरह से आते हैं 60 सवाल। तो ये हो गया इसका प्री। इसके आधार पर मेरिट लगती है 200 नंबर में से। अब मेंस देख लीजिए, मेंस में क्या है। RO ARO का जो मेंस है, मेंस में इसमें चलो ऐसे समझ लीजिए, मैं किसी और वीडियो में डिटेल से बता दूंगा कि 260 नंबर की तो है हिंदी और 140 नंबर की है जीएस। ये जीएस ऑब्जेक्टिव है प्री में भी, और हिंदी भी काफ़ी पोर्शन इसका ऑब्जेक्टिव ही है। इसमें आपको एसए भी है और वो जो पहले बताया था मैंने 60 नंबर का वो हिंदी भी है, इस तरह से इसका है। तो इसमें 400 नंबर में से इसकी फाइनल मेरिट लगती है पीसीएस की, इसकी RO ARO की। अभी इसका संक्षिप्त विज्ञापन आया है, डिटेल नोटिफिकेशन इसका 9 अक्टूबर यानी 9/10/2023 को आ जाएगा। तब मैं एक वीडियो डिटेल से बनाऊंगा, इसका सिलेबस, एग्जाम पैटर्न क्या है। ये वीडियो मैंने आपको सिर्फ इन्फॉर्मेशन के लिए बताया है। और जो ये जॉब है ये इसका 4800 ग्रेड पे की है, ग्रेड पे है इसका 4800। 4800 ग्रेड पे का मतलब ये समझिए कि 70,000 प्लस, 70,000 प्लस होगी आपकी सैलरी इसमें। और इसमें ना ही कोई ट्रांसफ़र की वो है। उत्तर प्रदेश का जो सचिवालय है लखनऊ में, उसी के अंदर ही सचिवालय के अंदर 93 विभाग हैं, उन्हीं में आपका ट्रांसफ़र होता रहता है हर 3 साल में। जैसे मान लीजिए 3 साल आप मुख्यमंत्री कार्यालय में रहे, उसके 3 साल बाद बिजली विभाग में चले गए, उसके 3 साल बाद हेल्थ विभाग में, इस तरह से ट्रांसफ़र होता रहता है इसमें। ये पोस्ट है पीसीएस की। अगर SDM, DSP, RTO, EOD, PRO, BSA, इन 5-6 पोस्टों को छोड़ दें तो ये उनसे काफ़ी अच्छी पोस्ट है, क्योंकि ये केवल सचिवालय में ही से रहना है और शुरुआत से ही जहाँ पर आईएएस और पीसीएस लोग काम करते हैं, जैसे अंडर सेक्रेटरी जो शुरुआत का पद होता है सबसे आईएएस का या पीसीएस का, वहाँ पर उन्हीं के साथ बैठते हैं। एआरओ का अगला प्रमोशन आरओ है, आरओ का है 4800 ग्रेड पे और एआरओ का है 4600।
तो वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो हमारे चैनल Fast Study Planner के साथ जुड़िए, इसे सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।